तो आज के हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं Godzilla Minus One Movie करके जो है, जो एक जापानीज मूवी है। जब ये मूवी थिएटर्स में आई थी तब मैं इसको नहीं देख पाया था, फिर मुझे लगा कि यार ये जब ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आएगी इसको बहुत प्यार से देखेंगे। तो अब ये नेटफ्लिक्स के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आ चुकी है, तो मैंने इस मूवी को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देख के कंप्लीट कर लिया है। तकरीबन जो इसकी लेंथ है वो दो घंटे के आसपास है। और ये जो मूवी जो है गोडजिला वाली, मैं ऐसे कह सकता हूँ कि जितनी भी मैंने गोडजिला मूवीज देखी है उनमें से मुझे ये जापानीज मूवी बहुत बढ़िया या फिर कहूँ कि बेस्ट मूवी लगी है। वो क्यों लगी अभी चर्चा करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इस मूवी की कहानी की हम बात कर लेते हैं। देखो, जापान में जो एक टाइम पीरियड इस मूवी के अंदर दिखाया गया है, तो जापान में वर्ल्ड वॉर टू चल रहा है। उस वक्त जापान की कंडीशन काफी ज्यादा खराब होती है और उसी वक्त जो है गोडजिला आ जाता है और तबाही मचाना स्टार्ट कर देता है। अब जापानीज जो लोग हैं वो इस गोडजिला को कैसे रोकते हैं, यही इस मूवी की कहानी हमें दिखाई गई है। अब आप सोचोगे यार जितनी भी Godzilla मूवीज हमने देखी है उसके अंदर भी तो यही देखने को मिलता है कि गोडजिला आता है, लोगों को मारता है। अब यहाँ की जो लोग हैं वो गोडजिला को रोकने की कोशिश करते हैं जैसे तैसे वगैरह वगैरह। ये सब चीजें हम ऑलरेडी गोडजिला की मूवीज में देख चुके हैं। तो इसमें नया क्या है? तो इसमें नया आता है जो इसकी स्टोरी पर जो फोकस किया गया है। मतलब इतनी अच्छी तरीके से जो इसकी कहानी को डेवलप किया गया है, इसके कैरेक्टर को डेवलप किया गया है, आप मतलब सोचो कि यार इमोशनल हो जाओगे इस मूवी में। आप शुरू से लेकर आखिर तक इसके साथ कनेक्ट रहोगे, कहीं पर भी आपको बोरियत फील नहीं होगी। मुझे इतनी अच्छी इसकी कहानी लगी। करेक्टर डेवलपमेंट के अंदर अगर मैं बात करूं तो यार इतने अच्छे तरीके से उन किरदार को लिखा गया है कि आप उनसे जुड़ाव, उनकी परवाह करोगे, मतलब जुड़ाव महसूस करोगे, उनकी केयर करोगे, यार इनको कुछ ना हो जाए ऐसा फील आप करोगे। और इसके अंदर काफी ज्यादा सीरियस इश्यूज भी दिखाए गए हैं। फॉर एग्जाम्पल एक Shikishima करके एक करेक्टर है इस मूवी के अंदर। अब ये एक काजी कामी एक पायलट होता है। अब काजी कामी पायलट क्या होता है, जब आप ये मूवी देखोगे तब समझ जाओगे। अब ये Shikishima जो है अपने कर्तव्य को सही से निभा नहीं पाता। एक एयरफोर्स पायलट होता है लेकिन अपने कर्तव्य को सही से नहीं निभा पाता। इसका जो गिल्ट है इसको खाया जा रहा है। और खासकर तब जब ये घर वापस आता है, घर जब वापस आने के बाद जब इसके पास एक लड़की और एक छोटी बच्ची जो है इसके पास रहने आती है, उसका भी बहुत एक तरीके से समझो कि इंपॉर्टेंट रोल वहां दिखाया गया है। वो क्यों आते हैं, किस लिए आते हैं, वो बहुत अच्छे से चीजों को डेवलप किया गया है। अब Shikishima जो अपने गिल्ट से कैसे उभरता है, लोगों को जब वो बताता है कि वो क्या हुआ करता था और अपने कर्तव्य से कैसे भागता है, तो लोगों के जो ताने वहां पर उसको पड़ते हैं, वो गिल्ट बहुत अच्छे से दिखाया गया। मतलब वो मुझे बहुत पर्सनली जो करेक्टर जो है Shikishima का मुझे बहुत ज्यादा पसंद है। इसके अलावा मूवी के अंदर जो युद्ध के बाद जो कंडीशन होती है लोगों की, जहां पर उनकी एक हालत दिखाई जाती है, वो बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट की गई है। भाई साहब खाने के लिए उनके पास खाना नहीं है, काम करने के लिए काम नहीं है, तो जैसे लोग जो हैं अपना जैसे तैसे काम चला रहे हैं, कैसे कैसे खतरे खतरनाक काम कर रहे हैं ताकि थोड़ा बहुत उनको पैसा मिल सके, उससे अपना घर खर्चा वो चला सके, वो कंडीशन बहुत अच्छे से दिखाई गई। उसके अलावा गवर्नमेंट के गवर्नमेंट ने जो लोगों को धोखा दे दिया, भाई लोग गवर्नमेंट इतना ध्यान नहीं दे रही है, तो लोगों के अंदर एक अपने देश के प्रति भाई साहब वो उसके लिए रक्षा करें या ना करें, इसको लेकर जो चीज दिखाई गई है वो भी बहुत अच्छी है। बावजूद उसके मूवी जो है वो एक आशावादी और रोमांचक प्रतीत होती है। देखो इसके अंदर जो एक इमोशनल एंगल है उसके ऊपर भी बहुत फोकस किया गया, मूवी की कहानी पर भी बहुत फोकस किया गया।
इसमें ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ गोडजिला आना था, गोडजिला को तबाही मचानी थी, उसी पर फोकस करेंगे, नहीं। जो कहानी इसके इर्द गिर्द कैरेक्टर डेवलपमेंट लिखे हैं वो बहुत एक चुमेश्वर लेवल के लिखे हैं। आप जब ये मूवी देखोगे, मैं कह रहा हूँ कि स्टार्टिंग से लेकर आखिर तक आप इसके साथ कनेक्ट फील करोगे, आप कहीं पर भी बोर नहीं होगे। तो ये हो गई इस मूवी की अच्छी अच्छी बातें कि यार आपने तो सब कुछ अच्छा अच्छा बता दिया, क्या इस मूवी में कोई कमी नहीं है? हाँ कमी है। जो इस मूवी की एंडिंग होती है ना यार, वो मुझे थोड़ी पसंद नहीं आई, मुझे पर्सनली पसंद नहीं आई। मुझे लगा कि यार इसको जैसे चल रहे थे वैसे चलने दो। कहाँ कौन सी एंडिंग की बात कर रहा हूं, अगर मैं ये खुलकर बता दूं तो भाई साहब बैंड बज जाएगी, यहाँ पे लोग गाली देना स्टार्ट कर देंगे। अगर जिन्होंने मूवी नहीं देखी फिर वो कहेंगे यार स्पॉइलर देना स्टार्ट कर दिया। इसके अलावा मूवी का जो वीएफएक्स है वो भी मुझे कमजोर लगा। बाकी जो हॉलीवुड मूवीज मैंने गोडजिला की देखी हैं या फिर गोडजिला वर्सेस कॉन्ग की जो मूवी मैंने देखी है, तो इसके अंदर वीएफएक्स काफी स्ट्रॉन्ग हुआ करते थे, हुआ करते क्या होते भी हैं हॉलीवुड की जो मूवी है, लेकिन इसके अंदर थोड़े वीक आपको वीएफएक्स लगे। लेकिन बावजूद उनके मूवी की जो स्टोरी है उसके अंदर आप इतना मतलब बह जाओगे, आपको वो चीजें फील नहीं होंगी। कहीं कहीं भी शायद थोड़ा बहुत होता है, लेकिन उसको आप इग्नोर भी कर सकते हो। Hindi डबिंग काफी अच्छी लगी मुझे, तो मेरी तरफ से देखो यार मैं इसको देना चाहूंगा एट आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो एक बार तो यार आप इसको देखो, मतलब आपको मजा आ जाएगा। आप मैं तो कह सकता हूँ कि ये एक बार नहीं, इसको आप दो तीन बार भी देख सकते हो, मतलब एक टाइम पीरियड के बाद हाँ आपको देखने का मन कर जाएगा, इतना अच्छे से आपको ये मूवी एंटरटेन करने वाली है। तो बस आज के लिए इतना था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।